इस बोर्ड के लिए काफ़ी बंदों ने इंतज़ार किया है और आपका इंतज़ार फाइनली ख़त्म हो गया है, क्योंकि अपने पास आ गया है 2.1 Preamp Board. और ये जो Preamp Board है इसकी जो फ्रिक्वेंसियाँ हैं वो अलग ही लेवल की हैं। इसके अंदर आपको मिलता है Low pass Filter और एक लेफ़्ट राइट के लिए Preamp. तो सारी की सारी चीज़ें इसी के अंदर इनबिल्ट हैं। और काफ़ी बंदों ने रिक्वेस्ट करी थी मेरे से कि सर 2.1 लेके आओ, 2.1 लेके आओ। मार्केट के अंदर जो 2.1 चल रहे हैं अभी उनके अंदर इतना कोई ख़ास सा दम नहीं है, लोगों ने यूज कर करके देखे हैं। तो उन्हीं की रिक्वेस्ट को सुनते हुए यहाँ पे डिज़ाइन हुआ 2.1 का Preamp Board. तो जैसे कि आप सब लोगों को पता ही है कि भाई अपने जो कंपोनेंट होते हैं वो लगभग लगभग सारे के सारे फिलिप्स के यहाँ होते हैं। अगर मैं आईसीज की बात करूँ तो आईसी यहाँ पे लगी है मोटोरोला की टी एल जीरो बहत्तर सारी की सारी। और ये जो Preamp है ये अपना एक ख़ास कस्टमर है जिसका नाम है दीपक, और उन्होंने मेरे को ये रिक्वेस्ट करी थी काफ़ी दिन पहले, उनका ऑर्डर भी आया पड़ा है कि सर 2.1 में मेरे को बना के दे दो। तो वो बंदा लगभग लगभग दो ढाई महीने से रुका हुआ है, लगभग लगभग दो ढाई महीने से उसने ऑर्डर दे रखा है। उसके बाद हमने इसकी जो डिजाइनिंग है वो चालू करी थी और फाइनली ये बन के रेडी है। सबसे पहले इसका जो ऑर्डर निकलेगा उसी बंदे का निकलेगा। और इसकी पीसीबी अपने पास आ गई थी, पिछले वीक ही आ गई थी, तो इसको बना के टेस्ट वेस्ट भी करना था, तो इसको टेस्ट ये कंप्लीट हो चुका है। और इसके अंदर जो Subwoofer है, Subwoofer का गेन इतना हाई है और जो सब Subwoofer की जो फ्रिक्वेंसियाँ हैं वो भर भर के इसके अंदर से निकलती है। ठीक है, तो इसके अंदर ऑप्शन क्या क्या रहते हैं वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो जो मार्केट के अंदर आप लोगों को मिलता है 2.1, उसके अंदर क्या होता है, अपना जो वॉल्यूम होती है, ट्रेबल होता है और बेस होता है। बेस तो होता ही नहीं है, मतलब मिड और ट्रेबल होती है लेफ़्ट राइट के लिए। लेकिन यहाँ पे आप लोगों को वॉल्यूम, बेस, मिड और ट्रेबल ये चारों की चारों चीज़ें मिलेंगी लेफ़्ट राइट के लिए। यानी कि लेफ़्ट राइट में भी आपको बेस मिलेगा। अगर आप मान लो जैसे बड़े स्पीकर यूज कर रहे हो लेफ़्ट राइट में, तो उनके अंदर भी आप बेस खोल सकते हो। वहीं पे Subwoofer के लिए अलग से यहाँ पे Low pass Filter है, तो ये तो भाई मतलब बेस का ही काम करेगा ना, Low pass Filter है तो, तो ये Subwoofer के लिए अलग से इसके अंदर Low pass Filter लगा हुआ है। तो आपके पास दो दो ऑप्शन हो गए बेस के लिए। अगर आप स्पीकर्स के अंदर बेस चाहते हो खोलना तो उसके अंदर भी खोल सकते हो, बाकी Subwoofer के अंदर तो आपको बेस मिलेगा ही मिलेगा। तो यहाँ पे लो फ्रिक्वेंसियाँ जो होती हैं और एक जो हार्ड फ्रिक्वेंसियाँ होती हैं उन दोनों को आप मिक्स कर सकते हो। जैसे स्पीकर के साथ में आप जैसे वूफर लगा रहे हो, स्पीकर की जगह पे वूफर लगा रहे हो आठ दस इंची का, आठ इंची का, बारह इंची का, तो उसके अंदर आप आसानी से यहाँ से बेस खोल सकते हो। और अगर आपको Subwoofer नहीं है, आपके पास Subwoofer आपको नहीं यूज करना है, तो आप यहाँ से बेस खोल सकते हो अपने स्पीकर्स के लिए, लेफ़्ट राइट के लिए। ठीक है, तो काफ़ी मज़ेदार ये चीज़ है कि इसकी जो फ्रिक्वेंसी है उनको आप मतलब एक तरीके से Subwoofer के साथ या स्पीकर्स की जो फ्रिक्वेंसी है उनको लगभग लगभग मैच कर सकते हो, क्योंकि इसकी जो वॉल्यूम है वो अलग है और इसका जो Subwoofer का गेन है वो भी अलग है, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। इनको एडजस्ट कर सकते हो आप, कितनी फ्रिक्वेंसी पे आपको चलाना है, कितनी वॉल्यूम करनी है Subwoofer की। तो वैसे ही यहाँ जो बेस ट्रेबल सेक्शन है इसका, उसके अंदर भी यहाँ पे वॉल्यूम दिया गया है, बेस दिया गया है, ट्रेबल दिया गया है और यहाँ पे मिड भी दिया गया है। तो आप लोगों को ये जो बोर्ड है ये कैसा लग रहा है मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि भाई आप लोगों को कैसा लगा अपना नया 2.1 का Preamp. और जिन जिन बंदों को ये ऑर्डर करना है वो ऑर्डर कर लो, 15 अगस्त की सेल चल रही है। इसका जो रेट है वो है सात सौ रुपये और जैसे ही अपनी 15 अगस्त की सेल ख़त्म होगी इसका जो रेट है वो हो जाएगा सीधा सीधा हज़ार रुपये। तो जिन जिन बंदों को ऑर्डर करना है अपना ऑर्डर कंफर्म करवा लो। और हाँ, एक चीज़ और बोलूँगा कि जो जो बंदे ये परचेज करना चाह रहे हैं वो भाई जल्दी जल्दी मत करना कि अभी दे दो अभी दे दो, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, अपना ऑर्डर कंफर्म करवा लो तब तक, ठीक है। और यहाँ पे मैं बात करता हूँ रेगुलेटर्स की, तो यहाँ पे रेगुलेटर लगे हैं अपने जो अठहत्तर बारह है वो और उनासी बारह है वो। लेकिन एक ख़ास और बात है इसकी कि जैसे आपको मान लो अब जैसे ये लगाने के बाद तो हम इसको बारह जीरो बारह पे चलाएंगे, लेकिन अगर आपको ये जैसे चालीस जीरो चालीस, तीस जीरो तीस, पैंतालीस जीरो पैंतालीस पे चलाना है तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो सैंतालीस तिरानवे और अठारह सैंतीस। तो इसको आप डायरेक्ट तीस जीरो तीस और पैंतालीस जीरो पैंतालीस पे चला पाओगे, ठीक है। लेकिन उसके लिए फिर आपको यहाँ पे ऐड करनी पड़ेगी एक हीट सिंक। अगर आप अठारह सैंतीस और सैंतालीस तिरानवे लगा रहे हो तो आपको उनके साथ में हीट सिंक ऐड करनी पड़ेगी, क्योंकि इतनी हाई वोल्टेज पे वो थोड़ा सा हीट करेंगे, ठीक है। तो वो एक तरीके से यहाँ पे फिर रेगुलेटर का काम करेंगे और जो Preamp है अपना उसके अंदर फिर जो 12 वोल्ट जानी है रेगुलेटेड सप्लाई वही इसको मिलेगी, ठीक है गाइज। तो ये था इसका मोटा मोटा सा हिसाब किताब। तो जिन जिन बंदों को मैं इसकी एक बार वायरिंग और बता देता हूँ, तो यहाँ पे देखो पंद्रह जीरो पंद्रह लगा लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आप पंद्रह जीरो पंद्रह की सप्लाई लगा सकते हो डायरेक्ट ट्रांसफार्मर, ठीक है। और ये है अपना Preamp का जो आउट पॉइंट, ठीक है, जो Preamp सेक्शन है उसके लिए ये आउट पॉइंट है यहाँ पे। और ये है इसका इनपुट सेक्शन, तो यहाँ पे हमें देनी है इनपुट। उसके बाद मैं बात करता हूँ Subwoofer की, तो Subwoofer यहाँ पे इसके अंदर दो हम लगा सकते हैं। पहला तो ये है Subwoofer, अगर आपको सिंगल Amplifier बोर्ड के अंदर देना है इसकी जो फ्रिक्वेंसी है तो यहाँ से हम इसका जो कनेक्शन है वो उठा लेंगे। लेकिन अगर आप जैसे मान लो दो Amplifier के अंदर इसकी जो Subwoofer की फ्रीक्वेंसी देना चाह रहे हो तो यहाँ पे है Subwoofer आउट, यानी कि इसके अंदर Subwoofer आउट के दो ऑप्शन हैं, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। तो ये अगर आप दो Amplifier चला रहे हो तो यहाँ से उठा लो लेफ्ट राइट, और अगर एक चला रहे हो तो सीधा यहाँ से आप उठा सकते हो। तो इस तरीके से इसके अंदर ये जो ऑप्शन थे सारे के सारे मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। बाकी कुछ छूट गया होगा तो वो अभी Amplifier बनने वाले हैं, 2.1 Amplifier कई बंदों के आए पड़े हैं और वो सारे के सारे इसी Preamp के चक्कर में मतलब पेंडिंग में हैं सारे के सारे, ठीक है। तो इसलिए ये जो अपना है आ चुका है। अब जितने भी 2.1 के Amplifier थे वो सारे के सारे कंप्लीट हो जाएंगे। तो गाइज मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।